जनता तक पहुंच बनाने, इन सब का फ़ायदा होता है। आर्थिक तौर पर होता है कि छोटे-छोटे आपके कार्यकर्ता काम पा जाते हैं, उनके काम पाने के बाद वो आपके साथ लगे रहते हैं, इनका अपना बजट होता है। और अब तो कई कई लोकल बॉडी के बजट बहुत बड़े होते हैं, क्योंकि लोकल बॉडी के का विस्तार हुआ, अब उनकी एरिया भी बढ़ गई है। तो चुनाव जीतने के लिए ये मुफीद हैं लोकसभा और विधानसभा के। अपने कार्यकर्ताओं को आर्थिक रूप से मजबूत करने के लिए मुफीद हैं। दूसरा, तीसरा फ़ायदा ये होता है कि थ्री टीयर सिस्टम में बहुत सी चीज़ें जो लोकल बॉडी के पास होती हैं उसको आप ऊपर से लेके करा सकते हो। स्कीम्स को इम्प्लीमेंट करने में सुविधा होती है, ये एक सबसे बड़ा फ़ायदा है। मान लीजिए कि एक आयुष्मान कार्ड स्कीम है, आयुष्मान कार्ड स्कीम है, राशन की स्कीम है, तो इन स्कीम्स को अगर कोई इम्प्लीमेंट करना हो तो आपको निश्चित तौर से लोकल बॉडी से बड़ा फ़ायदा मिलता है, आपकी स्कीम स्पीड अप हो जाती है और लोकल बॉडी का फंड भी उसमें इन्वॉल्व होता है, तो आपको ऊपर से सारे फंड देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
यूपी के शहरी विकास का बजट सत्ताईस सौ सत्ताईस हज़ार एक सौ ग्यारह करोड़ का बजट था। ज़ाहिर है इस बजट पर जिस बजट का एक बड़ा हिस्सा इन शहरी निकायों के हिस्से आता है।
ये तुम कुछ और पूछ रहे हो, ठीक है।
यूपी के शहरी विकास का बजट सत्ताईस हज़ार एक सौ ग्यारह करोड़ का बजट था। ज़ाहिर है इस बजट पर जिस बजट का एक बड़ा हिस्सा इन शहरी निकायों के हिस्से आता है।
नहीं, ठीक कह रहे हैं। मैंने कहा ना कि इससे आर्थिक फ़ायदा ये होता है कि बहुत से कंस्ट्रक्शंस के काम होते हैं, तो वो छोटे-छोटे काम अपने कार्यकर्ताओं को देकर के आप उन्हें मजबूत कर सकते हैं। उस शहर में कोई कार्यक्रम करना हो तो आप कार्यक्रम कर सकते हैं। दूसरा एक और बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है कि अगर आपको अपना प्रचार करना है, पॉलिटिकल पार्टी का करना है, पॉलिटिकल पार्टी की किसी स्कीम का करना है, तो प्रचार के मद में खर्च होने वाली धनराशि, यानी होर्डिंग लगाना, बैनर लगाना, इन सब में जो पैसा जमा होता है लोकल बॉडी में, वो पैसा आपका बच जाता है। तो ये भी एक फ़ायदा है। और ये जो बजट है, इसका जितना भी कंस्ट्रक्शन में हिस्सा आता है वो सब का सब कार्यकर्ताओं में बंटता है। और लोगों का इंटरेस्ट ये होता है कि इतना बड़ा बजट अगर किसी एक आदमी, मान लीजिए कि सत्रह हमारे यहाँ Uttar Pradesh में नगर निकाय संस्थाएं हैं, तो अब उनमें अगर ये बजट खर्च होगा या बजट का हिस्सा खर्च होगा तो जाएगा कहाँ? या तो उनके पास जाएगा जिन्हें आप चाहेंगे, या आपके मेयर के पास जाएगा, आपके सभासद के पास जाएगा। तो सभासद मेयर भी विधायक की तरह एक फंड रखता है और वो छोटी एरिया में सही पेनिट्रेट कर सकता है, इन्फ्लुएंस कर सकता है।
सर, पिछला चुनाव और इस चुनाव में क्या फ़र्क दिखता है? क्या अगर योगी जीतते हैं तो इसके क्या मायने होंगे योगी के लिए?
देखिए, पिछले चुनाव और इस चुनाव में जो सबसे बड़ा फ़र्क ये है कि उस समय नई नई सरकार आई थी, उसके बाद चुनाव हो गए थे। अब सरकार पाँच साल पूरा कर चुकी है, ऐसी स्थिति में ये चुनाव जो हैं, इनके नतीजे जो हैं वो निश्चित तौर से सरकार के परफॉर्मेंस को भी शो करेंगे। ये अच्छी बात है कि योगी आदित्यनाथ ने कर्नाटका में भी प्रचार किया और Uttar Pradesh में भी प्रचार किया। Uttar Pradesh में कोई भारी भरकम फौज दिल्ली से नहीं लगानी पड़ी, किसी नेता का प्रोग्राम नहीं आया, न लेना पड़ा। तो ऐसी स्थिति में योगी आदित्यनाथ जी के साथ एक सबसे अच्छी बात है कि पहला इलेक्शन होगा जिस इलेक्शन में वो कह सकते हैं कि अगर उनकी सरकार बनती है, जिसकी उम्मीद दिखती है, सत्रह में वो पंद्रह सोलह सीटें जीत सकते हैं, चौदह भी जीत सकते हैं, तो ऐसी सिचुएशन में वो ये कह सकते हैं कि अगर Uttar Pradesh में ट्रिपल इंजन की सरकार है तो एक इंजन उनका इंडिपेंडेंट यानी स्वतंत्र रूप से खड़ा किया हुआ इंजन है। तो उनका एक Uttar Pradesh में लिटमस टेस्ट भी हो गया, उनके काम का भी लिटमस टेस्ट हो गया। विधानसभा में क्या था कि प्रधानमंत्री कैंपेन कर रहे थे, तो कुछ तरीका जो था, श्रेय जो था वो प्रधानमंत्री के हिस्से गया। एक बड़ी टीम लगी हुई थी, फौज लगी थी। लोकसभा खुद प्रधानमंत्री लड़ रहे थे। पिछला विधानसभा योगी जी थे ही नहीं कहीं लाइमलाइट में, तो योगी जी को पहली बार स्टेट में अपने को इस्टेब्लिश करने का अवसर मिला है और योगी आदित्यनाथ ये साबित कर सकते हैं कि ये जो लोकल बॉडी गवर्नमेंट बन रही है, जिसकी उम्मीद उनको है, तो ये गवर्नमेंट बनती है तो निश्चित तौर से वो पहली बार Uttar Pradesh में अचीवर चीफ मिनिस्टर के रूप में आएंगे। इससे पहले वो रिसीवर चीफ मिनिस्टर थे, पहली बार उन्हें चीफ मिनिस्टर बना दिया गया। दूसरी बार जो चीफ मिनिस्टर बने तो उन्होंने तमाम बंदिशें तोड़ी, तमाम मिथ तोड़े, पर उस पूरे कैंपेन में पूरी बीजेपी लगी थी, प्रधानमंत्री लगे थे, अमित शाह जी लगे थे, तो उसमें भी वो पार्शियली रिसीवर थे। यहाँ एब्सोल्यूट रिसीवर है और एब्सोल्यूट रिसीवर जो नहीं, उसमें वो पार्शियली उसमें वो पार्शियली अचीवर थे, यहाँ पर वो पूरी तरह से अचीवर है, एब्सोल्यूट अचीवर है। तो जब वो एब्सोल्यूट अचीवर हैं तो निश्चित तौर से जितने भी वोट मिलेंगे उसका सबका श्रेय उनको जाता है, जितनी सीटें वो जीतते हैं उसका श्रेय उनको जाता है, उनके कामकाज पर मुहर लगती है और उनका मूल्यांकन निश्चित तौर से भारतीय जनता पार्टी के उन बड़े नेताओं में होने लगेगा जिनकी फहरिस्त की ज़रूरत पूरे देश में चुनाव में हुआ करती है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।